Welcome to Pankaj commerce classes. आप सभी बिहार शिक्षक भर्ती 2023 के कॉमर्स एस्पिरेंट का 7th Phase के इस शिक्षक भर्ती में स्वागत है। आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। देखिए आज के इस सेशन में हमने लिया है Business Studies का very important chapter that is business services, मतलब व्यावसायिक सेवाएं। तो आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं। और इसको बढ़ने से पहले आपने, आपने आपसे एक क्वेश्चन है that is कि कॉमर्स यानी कि वाणिज्य किसे कहते हैं। देखिए वाणिज्य की परिभाषा की अगर हम बात करें तो वाणिज्य की परिभाषा में कहा गया कि व्यापार और व्यापार से जुड़ी हुई चीज़ों के बारे में अध्ययन करना ही कॉमर्स मतलब वाणिज्य कहलाता है। ठीक है, तो व्यापार से जुड़ी हुई चीज़ें क्या हैं, ये होती हैं सर्विसेज, और सर्विसेज क्या है उनके बारे में हमें स्टडी करना है इस चैप्टर में। तो डेफिनेशन देखते हैं इंट्रोडक्शन में। Services are those separately identifiable essentially intangible activities that provide satisfaction of wants and are not necessarily linked to the sale of a product or another services. A good is a physical product capable of being delivered to purchaser and involves the transfer of ownership from seller to customer. देखिए सेवाएं वे आर्थिक क्रियाएं हैं जो अमूर्त होती हैं, इनमें सेवा देने वाले एवं उपभोक्ता के बीच सेवाओं का आदान प्रदान होता है। तो देखिए क्या होता है, सेवाएं क्या होती हैं, एक तो इनकी इंटेंजिबिलिटी होती है, सेवाएं क्या है दिखाई नहीं पड़ती हैं, लेकिन इससे दूसरी पार्टीज को क्या होता है सेटिस्फैक्शन होता है, उसका वर्क आगे बढ़ जाता है। सेवाएं वे क्रियाएं हैं जिनको अलग से पहचाना जा सकता है, जो अमूर्त है, जो किन्हीं आवश्यकताओं की पूर्ति करती है और एवं ये आवश्यक नहीं कि वे किसी उत्पाद अथवा अन्य सेवा के विक्रय से जुड़ी हो। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। सर्विसेज क्या हो सकती है, सेपरेबल भी हो सकती है, अलग से भी हो सकती है और किसी बिजनेस से, किसी भी प्रोडक्ट से जुड़ी भी हो सकती है। वस्तु एक भौतिक पदार्थ है जिसकी किसी क्रेता को सुपुर्दगी दी जा सकती है तथा जिसके स्वामित्व का विक्रेता से क्रेता को हस्तांतरण हो सकता है। आप देखिए मेन समझिएगा कॉन्सेप्ट कि बिजनेस में अगर हम गुड्स का प्रोडक्ट को ट्रांसफ़र करते हैं तो प्रोडक्ट ट्रांसफरेबल है, मालिक से प्रोडक्ट अलग हो जाता है, लेकिन सर्विसेज में, सेवाओं में मालिक से अलग नहीं हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखें कि एक टैक्सी या कैब सर्विस वाला जो भी है, अगर वो कैब की सर्विस दे रहा है तो उसकी टैक्सी और वो और वो अलग नहीं हो सकते, यानी कि वो साथ में रहेंगे। और दूसरी बात यह है कि जिसको भी सर्विस देना, सर्विस लेने वाले को भी साथ में रहना पड़ेगा। इसी तरह से देखिए दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि अगर बार्बर यानी कि नाई अगर ट्रिमिंग यानी कि बालों की काटने के लिए सर्विस देता है तो दोनों पक्षों को, दोनों पार्टीज को वहां पर मौजूद रहना होगा, तभी सर्विस दे सकते हैं। तो सर्विस को पर्सन से इंक्लूड, ओनर से इंक्लूड नहीं किया जा सकता, लेकिन प्रोडक्ट को ओनर से इंक्लूड एक्सक्लूड करा जा सकता है, उससे अलग करा जा सकता है, ठीक है। तो नेचर ऑफ सर्विसेज, देखिए सेवाओं की प्रकृति क्या है कि यहाँ पर कहा गया there are five basic features of services. पांच बेसिक फीचर्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, विशेषताएं हैं, और वो क्या हैं? These features also distinguish them from goods and are known as the five I's of services. I's मतलब कि ये पांच आई से स्टार्ट होने वाली ये सर्विसेज हैं, इनकी फीचर्स हैं। आइए जरा देखते हैं कि सेवाओं की पांच आधारभूत विशेषताएं होती हैं, यही विशेषताएं इन्हें वस्तुओं से भिन्न करती हैं, है ना। और देखिए फर्स्ट क्या, इंटेंजिबिलिटी। इंटेंजिबिलिटी का मतलब तो अमूर्त है, जिनकी कोई मूर्त नहीं। आप देखिए सर्विस कहीं पर दिखाई नहीं पड़ती है, है ना। सर्विसेज को फील किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है, अनुभूति की जा सकती है, लेकिन कहीं पर भी सर्विसेज दिखाई नहीं पड़ती, जबकि प्रोडक्ट की जब डिलीवरी होती तो पूरी तरह से दिखाई पड़ती है। देखिए क्या लिखा हुआ है, services are intangible, they can not be touched, they are experiential experiential in nature, one can not test a doctor's treatment or touch entertainment. कोई भी इंटरटेनमेंट को टच नहीं कर सकता, डॉक्टर के डॉक्टर की जो मेडिसिन जो देता है उसकी सर्विसेज को वो एक्सपीरियंस कर सकता है, उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता है, उसको टच नहीं कर सकता है। सेवाएं अमूर्त हैं, अर्थात इन्हें छुआ नहीं जा सकता, इनका अनु, इनको अनुभव किया जा सकता है ना, इनको एक्सपीरियंस किया जा सकता है। डॉक्टर के इलाज का कोई स्वाद नहीं होता तथा मनोरंजन छूने की चीज़ नहीं है, इन्हें तो केवल अनुभव किया जा सकता है। इसका एक निहितार्थ ये है कि उपभोग से पहले इसकी गुणवत्ता का निर्धारण संभव नहीं है, अर्थात बिना गुणवत्ता की जांच के इसका क्रय किया जा सकता है। सेवा प्रदानकर्ताओं के लिए इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि वो अच्छे सेवाओं के सृजन में सतर्कता बरतें। मतलब कहा गया है कि ये इसकी बेसिकली क्या है कि इनटेंजिबल होता है, ये क्या है, इनटेंजिबल होता है। नेक्स्ट देखेंगे इनकंसिस्टेंसी। तो इनकंसिस्टेंसी क्या होता है कि the second important characteristics of services inconsistent, असंगतता। असंगतता का मतलब यह है कि देखिए आप प्रोडक्ट के बारे में जाएंगे तो प्रोडक्ट एक जैसे आइडेंटिकल होते हैं, एक समान होते हैं, लेकिन सर्विसेज एक समान नहीं होती है। उसका रीज़न यह है कि सर्विस देने वाले में भी डिफरेंट आते हैं उसके, और दूसरा क्या होता है कि जो सर्विस लेने वाला है उसके स्पेसिफिकेशन के हिसाब से सर्विसेज दी जाती है, वो पर्सन टू पर्सन चेंज हो जाता है। तो देखिए सेवा की दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता इनमें एक रूपता का ना होना है। सेवाएं कोई मानकीय मूर्त उत्पाद तो है नहीं, बल्कि हर बार इनका निष्पादन अलग से किया जाता है। अलग अलग ग्राहकों की अलग अलग मांगे एवं अपेक्षाएं होती हैं। सेवा प्रदानकर्ताओं को ग्राहकों की आवश्यकताओं की पूर्ण संतुष्टि के लिए अपनी सेवाओं में परिवर्तन करने के अवसर होने चाहिए। मोबाइल सेवाओं में इसका उदाहरण ये देखने को मिलता है। मतलब ये है साफ साफ कि देखिए सेवाएं क्या, सर्विसेज क्या हैं, वो इन अलग अलग हैं, मतलब कि हर एक पर्सन की कंडीशन में डिपेंड करता है कि उनकी सर्विसेज भी अलग होगी, वो एक जैसे नहीं होगी। थर्ड है इनसेपरेबिलिटी। इनसेपरेबिलिटी का मतलब यह है कि सर्विस देने वाला वो सर्विस से अलग नहीं हो सकता है। जैसा कि आप प्रोडक्ट के मामले में देखते हो कि प्रोडक्ट डिलीवर कर दिया तो प्रोडक्ट की ओनरशिप ट्रांसफ़र हो गई, लेकिन सर्विसेज की ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं हो सकती है। तो another important characteristics of services is the simultaneous activity of production and consumption being performed. This makes the production and consumption of services seem to be inseparable. अभिन्नता है। सेवा की एक और महत्वपूर्ण विशेषता है कि इसके उत्पादन एवं उपभोग की क्रियाएं साथ साथ संपन्न होती हैं। इससे ऐसा प्रतीत होता है कि सेवाओं का उत्पादन एवं उनका उपभोग क्या है, अभिन्न है। सर्विसेज को अलग नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है इन्वेंट्री लेस है। देखिए जैसे कि आप देखते हो कि गुड्स में या मटेरियल में उसका इन्वेंट्री होता है। अगर पूरा मटेरियल एक दिन में यूटिलाइज नहीं हुआ है तो उसका कुछ ना कुछ मटेरियल है जो कि बच जाएगा, जिसको हम क्लोजिंग स्टॉक में इंक्लूड कर लेते हैं। लेकिन सेवाओं के मामले में, सर्विसेज के मामले में ऐसा नहीं है। सर्विसेज का कोई क्लोजिंग स्टॉक नहीं होता है। एम्प्लॉय से जो भी काम है तो वो उसी दिन होगा, उसके अलावा उसको उसका किसी तरह का कोई क्लोजिंग स्टॉक नहीं होता है। तो पढ़ लीजिए, सेवाओं के कोई भौतिक घटक नहीं होते, इसलिए इनको तैयार कर भविष्य के लिए जमा करना संभव नहीं है। सेवाएं शीघ्र नष्ट होती हैं और सेवा प्रदानकर्ता इनसे जुड़ी वस्तुओं को तो जमा कर सकते हैं, लेकिन सेवाओं को नहीं। मतलब मटेरियल को तो जमा कर सकते हैं लेकिन सर्विसेज को जमा नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है इन्वॉल्वमेंट। इन्वॉल्वमेंट का मतलब है संबद्धता। तो one of the most important characteristics of services is the participation of the customer in the service. अगर यहाँ पर सेवा लेना है तो सर्विस लेते समय कस्टमर को भी इन्वॉल्व होना होगा। और प्रोडक्ट के समय देखिए, जब प्रोडक्ट बनता है तब भी सर्व जिसको प्रोडक्ट चाहिए होता है उसका कोई लेना देना नहीं होता। प्रोडक्ट उसका डिलीवर हो जाता है तब भी ओनर सर्विस देने वाले से कोई मतलब नहीं होता। लेकिन यहाँ पर जस्ट अपोजिट है सर्विसेज में कि सेवाओं की विशेषता में से सबसे महत्वपूर्ण विशेषता सेवा प्रदान करने की प्रक्रिया में ग्राहक का सहयोग है। ग्राहक अपनी विशिष्ट आवश्यकता के अनुसार सेवाओं में सुधार करा सकता है, उसको कैसी स्पेसिफिकेशन चाहिए वो चेंज करा सकता है। इसके बाद देखिए टाइप्स ऑफ सर्विसेज है, सेवाओं के प्रकार। तो सेवाओं के प्रकार में है कि सेवाओं को व्यापक रूप से तीन वर्गों में बांटा जा सकता है। अब व्यावसायिक सेवाएं, सामाजिक सेवाएं और व्यक्तिगत सेवाएं, ये तीन प्रकार से हैं। तो अब Business Services देखते हैं। Business Services के अंदर में क्या-क्या होता है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन, इंश्योरेंस, बैंकिंग, वेयर हाउसिंग। तो ये सारी से जो है ये Business Services जो कि व्यापार को चलाने के लिए आवश्यक, जिनके बिना व्यापार की हम कल्पना नहीं कर सकते हैं। और दूसरा है सोशल सर्विसेज, सामाजिक सेवाएं। देखिए क्या होती है सोशल सर्विसेज की अगर हम बात करें तो social services are those services that are generally provided voluntarily, कि मतलब अपने, अपने ही मन से, स्वयं से आप कहीं से आप क्या हो कहीं मोटिवेट हो करके अगर सेवा दे रहे हैं तो उनकी और ज़रूरत भी है इनको कहाँ पर आ, समाज में इनकी आवश्यकता भी होती है। तो these social goals may be to be improve the standard of living for weaker sections of the society और to provide educational services to their children और to provide health care and hygienic condition in slum areas. तो सामाजिक सेवाएं क्या है कि ये सेवाएं कुछ सामाजिक उद्देश्यों को पाने के लिए स्वेच्छा से प्रदान की जाती हैं। इनके उद्देश्य हो सकते हैं कमज़ोर वर्ग के जीवन स्तर को उठाना, उनके बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था करना तथा कच्ची बस्तियों में स्वास्थ्य एवं सफाई की व्यवस्था कराना। तो ये क्या है, ये बिजनेस सर्विसेज ना हो करके ये सोशल सर्विसेज हैं और ये भी सर्विसेज में ही इंक्लूड होती है। ये जनरली क्या होता है कि अनइंटेंशनल, मतलब कि कुछ लोग अपने से आ, आ, जिसको कहते हैं मोटिवेट होकर के स्वयं प्रेरणा से कर सकते हैं या ज़रूरत को देखते हुए भी उसको कर सकते हैं। तीसरा है पर्सनल सर्विसेज, है ना। पर्सनल सर्विसेज का मतलब कि व्यक्तिगत सेवा क्या होती है कि जो उनको पर्सनली चाहिए। जैसे उसके एग्जाम्पल्स अगर आप समझें कि जैसे कहीं पे घूमना है, पर्यटन संबंधी, मनोरंजन है, जलपान गृह है, ये सब जितनी भी सर्विसेज हैं वो पर्सनल सर्विसेज में आती हैं। तो personal services are those services which are experience differently by different customer. और पर्सनल सर्विसेज में तो डिफरेंटली बाय डिफरेंट कस्टमर्स, जितने भी ग्राहक हैं ग्राहकों द्वारा अलग अलग तरीके से उनका अनुभव होता है। These services can not be consistent in nature, और ये सर्विसेज कभी भी एक रूपता इनमें आ ही नहीं सकती, एक कंसिस्टेंसी इनके अंदर नहीं हो सकती। They will differ depending upon the services provided, they will also depend upon customers preference and demand. तो कस्टमर जैसा प्रेफर करेगा उन्हीं के अनुसार ही ये सर्विसेज होती हैं और ये ग्राहकों की पसंद एवं आवश्यकता पर भी निर्भर करता है। और इनके उदाहरण क्या हैं, जैसे पर्यटन, मनोरंजन सेवाएं एवं जलपान गृह। तो बिजनेस सर्विसेज की बात चल रही है तो बिजनेस सर्विसेज में बेसिकली चार तरह की सर्विसेज होती हैं और कौन-कौन सी है। पहला है बैंकिंग, दूसरा इंश्योरेंस, तीसरा वेयर हाउसिंग और ट्रांसपोर्टेशन। ये चार तरह के ऐसी सर्विसेज हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो सबसे पहले फर्स्ट वन पे चलते हैं और वो है हमारा बैंकिंग सर्विसेज। और बैंकिंग सर्विसेज की बात आती है तो इसमें बैंक्स कितने टाइप्स के होते हैं ये हम पढ़ेंगे। सबसे पहले लिखा हुआ commercial bank are an important institutions of the economy for providing institutional credit to its customers. वाणिज्यिक बैंक अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण संस्थाएं, क्यों? क्योंकि ये अर्थव्यवस्था में सबसे ज़्यादा इनका योगदान है। ये क्या करती हैं कि एक्सेप्टिंग द डिपॉजिट्स, यानी कि ग्राहकों से ग्राहकों से अमाउंट ले करके और जिन ग्राहकों को, जिन लोगों को जरूरत होती है उनको लोन बांटती हैं। तो वाणिज्यिक बैंक अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण संस्थाएं जो अपने ग्राहकों को संस्थागत ऋण उपलब्ध कराते हैं। भारत में एक बैंकिंग कंपनी वो है जो बैंकिंग का व्यापार करती है, यह ऋण देती है तथा जनता से ऐसी जमा स्वीकार करती जिन्हें मांगने पर अथवा अन्य किसी समय पर भुगतान करना होता है तथा जिन्हें ग्राहक चेक ड्राफ्ट या आर्डर या किसी अन्य माध्यम से निकाल सकते हैं। अब बात करेंगे टाइप्स ऑफ बैंक की, तो बैंकों के प्रकार में पहली बैंक है हमारी कॉमर्शियल बैंक, that is वाणिज्यिक बैंक। दूसरी है सहकारी बैंक, आ, ये कोऑपरेटिव सोसाइटी बैंक है और कोऑपरेटिव बैंक जिसे कहते हैं। ती, तीसरी है विशिष्ट बैंक, स्पेशलाइज्ड बैंक, और चौथी है central bank, that is Reserve Bank of India. तो फर्स्ट वन है कॉमर्शियल बैंक। ये वाणिज्यिक बैंकों का काम क्या होता है? वाणिज्यिक बैंकों का काम क्या होता है कि ये एक्सेप्टिंग द डिपॉजिट, यानी जमाओं को स्वीकार करती हैं, या ग्राहकों द्वारा जो भी जमा होती है वह स्वीकार करे जाती हैं और ये लोन इनको बांटना होता है, यानी कि ऋण प्रदान करने का काम। ये मेन प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स में आता है, प्राइमरी वर्क में आता है इनके। और जो कि एडिशनल है, जो जुड़ी हुई सेवाएं हैं, उसमें क्या है, जैसे एजेंसी सेवा है कि एजेंट की तरह से ये काम करती हैं, और कुछ अन्य सेवाएं भी हैं जिसमें लॉकर फैसिलिटी वगैरह भी ये मौजूद कराते हैं। तो देखिए, commercial bank are institution dealing in money, these are governed by Indian Banking Regulation Act. तो ये डील किस में करते हैं? इंडियन बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट से इनको डील किया जाता है, ये इन्हीं के तहत आते हैं। And according to its it banking means accepting deposit of money from the public for the purpose of lending or investment. देखिए, वाणिज्यिक बैंक वे संस्थान है जो मुद्रा में व्यापार करते हैं। ये भारतीय बैंक नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के द्वारा शासित होते हैं। कॉमर्शियल बैंक का काम क्या होता है? अब जैसे कॉमर्शियल बैंक के एग्जाम्पल की बात करें तो इनके एग्जाम्पल कौन कौन से, जैसे आप देखते हो एसबीआई है, Bank of Baroda, Bank of India, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिनमें कि आप सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और अदर बहुत सारे बैंक हैं। इसके साथ ही जो कि नेशनलाइज्ड बैंक है, इसके साथ ही कुछ प्राइवेट बैंक भी हैं। तो प्राइवेट बैंक में अगर नाम लें हम तो ऐसी बैंकें हैं जैसे कि H D F C bank है, आई सी आई सी आई है बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक एवं जम्मू एंड कश्मीर बैंक, ये सब प्रमुख है। तो ये कुछ प्राइवेट बैंक के एग्जाम्पल्स हैं। और अगर कॉमर्शियल बैंक की कॉमर्शियल बैंक की फंक्शंस की बात करें तो देखिए, जब ये डिपॉजिट एक्सेप्ट करते, जमाओं को स्वीकार करते, तो कितने तरह से स्वीकार करते? चार तरह से। पहला होता है इनका कि saving bank account. Saving bank account क्या होता है कि जो कि एक स्मॉल पीपल यानी कि स्मॉल वर्ग के लिए जो हाउस होल्ड है जनरली उनके लिए होता है। इनका क्या होता है, जो बचत खाता होता है जिसमें कि कई बार ये जमा कर सकते हैं और कई बार, यानी कि एक निश्चित टाइप होता है कि इतने बार में ये जमा कर सकते हैं, इतने बार निकासी करते हैं। दूसरे टाइप का अकाउंट होता है that is fixed deposit account. Fixed deposit account की खासियत होती है कि एक बार में पैसा जमा होगा और एक ही बार निकाला जाता है। इसका जो ब्याज है वो थोड़ा सेविंग बैंक अकाउंट से, बचत खाते से ज़्यादा होता है। और तीसरा अकाउंट होता है दैट इज करंट अकाउंट. तो करंट अकाउंट उनके लिए होता है जो कि व्यापार में, यानी कि जिनका बिजनेस होता है। तो बिजनेसमैन के लिए जो अकाउंट प्रोवाइड किया जाता है, जिनके डिपॉजिट एक्सेप्ट किए जाते हैं, वो करंट अकाउंट होते हैं। और करंट अकाउंट में जनरली किसी भी प्रकार का कोई ब्याज नहीं दिया जाता है, और अगर ब्याज दिया जाता है तो ये बहुत ही कम होता है। नेक्स्ट है और हमारा लास्ट जो कि रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट, जिसको बोलते हैं आवर्ती जमा खाता। तो ये आवर्ती जमा खाता जो है इसमें क्या होता है, इसके अंदर में दोनों की गुण मौजूद होते हैं। एक तो फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट के, जिसको सावधि जमा खाता बोलते हैं, सावधि बैंक खाता, उसमें क्या होता है कि एक बार जमा करते एक बार निकालते हैं। और जो दूसरा है हमारा सेविंग अकाउंट जो कि बचत खाता, उसमें क्या होता है कि कुछ कुछ टाइम्स में आप उसको विड्रॉल कर सकते हैं, निकाल सकते हो, कुछ बार में आप जमा कर सकते हैं। आप देखोगे आवर्ती जमा खाते में रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट की खासियत ये होती है कि इसमें आप एक लमसम अमाउंट है, एक अमाउंट निर्धारित कर दी जाती है जो कि हर महीने आप उसे जमा कर सकते हो और लास्ट में इसका विड्रॉल होता है। इस तरह से दोनों की कैरेक्टरिस्टिक, दोनों की विशेषताएं इसमें मौजूद हो जाती। जनरली इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट अच्छा होता है जो कि सेविंग बैंक अकाउंट से ज़्यादा होता है। अब बात आती है कि ऋणों को प्रदान करना, तो ऋण कैसे प्रदान करे जाते हैं। एक तो बैंक लोन होता है जो कि बैंक सिंपली लोन दे देती है और उस पर इंटरेस्ट चार्ज करती है। दूसरा क्या होता है, नगद साख, आपने सुना होगा कैश क्रेडिट। कैश क्रेडिट क्या होता है, सिक्योरिटी बेसिस पर किसी को भी ये लोन प्रोवाइड किया जा सकता है, लेकिन इसकी खास बात है कि इसमें सिक्योरिटी का होना जरूरी होता है। अगर सिक्योरिटी नहीं है तो ये लोन नहीं मिलेगा। इस पर एक लोन का अमाउंट सैंक्शन कर दिया जाता है, जैसे मान लीजिए एक लाख का अमाउंट सैंक्शन कर दिया। अब इस एक लाख के अमाउंट में अगर कस्टमर ने अस्सी हज़ार रुपये निकाला तो उसका जो इंटरेस्ट है वो अस्सी हज़ार पर ही पड़ेगा, पूरे एक लाख पे नहीं पड़ेगा। तीसरा होता है बैंक ओवरड्राफ्ट, जिसको बैंक अधिविकर्ष के नाम से आप जानते हैं। बैंक अधिविकर्ष की सुविधा सिर्फ किनको होती है, जिनका जिन उन बिजनेसमैन का जिनका करंट अकाउंट बैंक में होता है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहली जो फीचर्स है कि करंट अकाउंट में करंट अकाउंट होना चाहिए उनका बैंक में। तो इस पर जो उनको अब बैंक ओवरड्राफ्ट क्या होता है कि एक अमाउंट जो आपका पहले से बैंक के अंदर में है, आपको जरूरत पड़ती है और उससे ज़्यादा विड्रॉल कर देते हैं और बैंक ये जो फैसिलिटी देती है तो इसी को ही बैंक ओवरड्राफ्ट कहते हैं। इस अमाउंट पर बैंक एक इंटरेस्ट चार्ज करती है। ये इंटरेस्ट अगर आप देखें तो कैश क्रेडिट के मुकाबले ज़्यादा होता है, इसे हम इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट कहते हैं। इसके बाद तीसरा चौथा हमारा जो आता है जो लोन ऋणों को प्रदान करने में डिस्काउंटिंग ऑफ बिल्स। आप देखते हो कि जो भी ग्राहकों के द्वारा bills of exchange, bills receivable प्राप्त होते हैं, अगर किसी को समय से पहले लोन की अमाउंट की ज़रूरत होती है तो वो अपने बैंक से जा करके उसको बिल को भुना करके बैंक से भी लोन प्राप्त करते हैं। जनरली बैंक क्या करती है कि एक थोड़ा सा अमाउंट उसको डिडक्ट करने के बाद में एक निश्चित है उनका जो परसेंटेज उसको डिडक्ट करने के बाद में और अमाउंट प्रदान कर देती है, अमाउंट दे देती है। और जब उसकी मैच्योरिटी पीरियड होती है तो जहां से उनका अमाउंट रिसीव होना है उस ड्रॉई से जा कर के, उस आरआई से जा कर के उस बिल का अमाउंट ले लेती है। तो ये था कि जो मेन फंक्शंस है। अब कुछ अदर फंक्शंस भी हैं। अदर फंक्शन में एजेंसी फंक्शन, जैसे बैंक क्या है, लेटर ऑफ क्रेडिट भी इशू करती है और बैंक बिल ऑफ लेडिंग भी करती है, और बैंक जो है अदर तरह की चीज़ें हैं जिनमें कि आप एजेंसी फंक्शन में आप कर सकते हो कि बैंक क्या करती है कि डिविडेंड कलेक्शन का काम करती है, डिविडेंड डिबेंचर्स पर इंटरेस्ट है, अंडर राइटिंग का काम भी करती है। बैंक क्या करती है, शेयर्स और डिबेंचर्स जो है इशू करती है, अंडर राइट करती है। तो ये सब हो गए। और अन्य सेवाओं में अगर आप जाओगे तो लॉकर्स फैसिलिटी आपने देखा, लॉकर्स फैसिलिटी का भी काम करती। तो ये था वाणिज्यिक bank, that is commercial bank का है। अब कॉमर्शियल बैंक से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं कि कॉमर्शियल बैंक को रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे मिलता है, ये सेंट्रल बैंक से कैसे जुड़ी हुई हैं, उसको पढ़ेंगे हम लोग आगे। नेक्स्ट है कोऑपरेटिव बैंक। कोऑपरेटिव बैंक क्या होता है? ये कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होती है मल्टी कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के तहत बनती है और इनका जन्म ही इसलिए होता है अपने मेंबर्स को हेल्प करने के लिए। तो ये जो बैंक होती है इन पर पूरी तरह से गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है और यहाँ पर जो अमाउंट आता है बैंक में वो उनके मेंबर्स के द्वारा ही जमा किया जाता है। जितना भी राशि बैंक में मेंबर्स के द्वारा, सदस्यों के द्वारा जमा होती है, उसी राशि को उठा करके उसमें से किसी सदस्य को अगर ज़रूरत होती तो उसको है लोन के तहत उसको बांट दिया जाता है। आप देखिए, cooperative banks are governed by the provisions of state cooperative societies act and meant essentially for providing cheap credit to their members. It is an important source of rural credit. तो सहकारी बैंक राज्य सहकारी समितियां अधिनियम के प्रावधानों से शासित होते हैं तथा ये अपने सदस्यों को सस्ती दर पर ऋण उपलब्ध कराते हैं और यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल लो होता है। ये भारत में ग्रामीण ऋण अर्थात कृषि वित्तीयन का प्रमुख स्रोत है। नेक्स्ट है स्पेशलाइज्ड बैंक, कुछ स्पेशल वर्क के लिए जो बनाए जाते हैं। Specialised bank are foreign exchange bank, industrial bank, development banks, export import bank, catering to specific needs of these unique activities. These banks provide financial aid to industry, heavy turnkey और प्रोजेक्ट्स एंड फॉरेन ट्रेड। तो देखिए विशिष्ट बैंक का काम क्या होता है? विशिष्ट बैंक, विदेशी बैंक, औद्योगिक बैंक, इनका मतलब एक विशिष्ट उद्देश्य होता है। वो सेवरल सारी चीज़ों के लिए नहीं होता है, किसी स्पेशल वर्क के लिए ही इनका फॉर्मेशन हुआ होता है। जैसे विकास बैंक, आयात निर्यात बैंक, जो इन विशिष्ट क्रियाओं की विशेष ज़रूरतों को पूरा करते हैं। ये बैंक औद्योगिक इकाइयों, दिशा निर्देश, दिशा बदलने वाली भारी परियोजनाओं एवं विदेशी व्यापार को वित्तीय सहायता प्रदान करते हैं। नेक्स्ट है सेंट्रल बैंक। देखिए सेंट्रल बैंक जिसे हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं, ये हमारी कंट्री का एपेक्स बैंक है। हर एक कंट्री का अपना एक एपेक्स बैंक होता है, दैट इज सेंट्रल बैंक। हमारे देश में सेंट्रल बैंक का मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 पे करी गई। ये एक्ट जो पास हुआ था ये 1934 में पास हुआ था, लेकिन जो इसका एक्ट को अप्लाई किया गया था, इम्प्लीमेंटेशन 1 अप्रैल 1935 से ही लागू हुआ है। देखिए, the central bank of any country supervision, अब इनका काम क्या होता है? सुपरविजन का काम होता है, कंट्रोल का काम होता है, regulates the activities of all the commercial bank. तो कॉमर्शियल बैंक पर पूरी तरह से रेगुलेशन का काम। अब रेगुलेशन को कंट्रोल कैसे करती है सेंट्रल बैंक, केंद्रीय बैंक? आ, ये कंट्रोल करती है इनके क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट और क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट, यानी कि गुणात्मक एवं मात्रात्मक जो इनके तरीके हैं उनसे इनको कंट्रोल करती है। तो किसी भी देश का केंद्रीय बैंक उस देश की सभी वाणिज्यिक बैंकों की गतिविधियों का पर्यवेक्षण, नियंत्रण एवं नियमन करता है। ये सरकार का बैंक होता है, इसीलिए क्या कहते हैं कि इसको बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। ये देश की मुद्रा एवं साख संबंधी नीतियों का नियंत्रण एवं समन्वय करता है। भारतीय रिजर्व बैंक देश का केंद्रीय बैंक है, ठीक है। तो ये था हमारे बिजनेस सर्विसेज में और डिटेल्ड डिस्कशन बैंकिंग सर्विसेज के तहत। तो आप हमारे कोर्सेज को परचेज करने के लिए, अगर आपको ये सेशन पर पसंद आया है और आप हमारे साथ में अपनी तैयारी करना चाहते हैं, तो हमारे कोर्सेज को परचेज करने के लिए आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चार तरह के लिंक दिए गए हैं। एक तो आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, दूसरा लिंक है कि आप कोर्स का लिंक है, तीसरा Test Series का है और चौथा फ्री टेस्ट का लिंक है। इसके प्राइसेस और सारी चीज़ों के रिगार्डिंग आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखें। Thank you, thanks for watching. Now it's time to discuss about the course. तो हमारे तीन कोर्सेज हैं, जैसा कि आपको जो रिक्वायर्ड है कॉमर्स एस्पिरेंट्स के लिए। तो पहला कोर्स है हमारा Accountancy का। तो इस कोर्स में आप देख सकते हैं कि सारा कुछ, जैसा कि जो भी ऑनलाइन क्लासेज होंगी, live classes plus recorded videos plus इसमें जो पीडीएफ है सारी इन्वॉल्व कर जाएंगे स्टडी मटेरियल का। इसके साथ ही एमसीक्यूज का टेस्ट कराया जाएगा और इसके साथ ही जो सबसे वंडरफुल चीज़ है वो है Test Series, इस कोर्स में ही इंक्लूड होगा। जो लोग सिर्फ आ, कोर्स नहीं परचेज करना चाहते हैं, उनकी तैयारी, उनको लगता है कि उनकी तैयारी हो चुकी, तो उनके लिए हमारा दूसरा ऑफर है जो कि Test Series का है। तो ये Accountancy का Test Series. तो ये दोनों कोर्सेज, पहला है कि Accountancy का फुल कोर्स है और दूसरा है कि Accountancy का Test Series है। अब हम बात करेंगे अपने दूसरे कोर्स के बारे में। सेकेंड कोर्स है हमारा जो कि Business Studies का है। इन द सेम वे कि सारा कुछ इंक्लूड किया जाएगा, जैसा कि आपसे हम पहले ही बता चुके हैं कि इसमें आ, आपका जो भी लाइव क्लासेज है, रिकॉर्डेड क्लासेज हैं और इसके साथ ही जो भी स्टडी मटेरियल क्लास में पढ़ाया जाता है उसका स्टडी मटेरियल इंक्लूड किया जाएगा। इसके साथ ही Test Series और ऑनलाइन एमसीक्यूज भी इंक्लूड किए जाएंगे, उसके पीडीएफ्स होंगे। और इसी के साथ ही आप Business Studies का Test Series भी आप कर सकते हैं। जो लोग फुल कोर्स ले रहे हैं उसमें Test Series ऑलरेडी होगी, अगर आप खाली Test Series लेना चाहते हैं तो खाली Test Series भी ले सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं कि हमारा तीसरा कोर्स है जो कि Entrepreneurship का है, तो सेम हेयर Entrepreneurship के साथ भी है कि आप इसका कोर्स परचेज कर सकते हैं और अगर कोर्स पे नहीं जाना चाह रहे हैं तो फिर आप जो है इसके साथ में Test Series भी ले सकते हैं। तो ये था हमारे कोर्सेज के रिगार्डिंग। ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे तो ऐप के लिए बात करेंगे आगे, लेकिन इससे पढ़ने से पहले एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारे यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए एक कूपन क्रिएट किया गया है और वो कूपन ऑफर है सुपर हंड्रेड का। तो ये सुपर हंड्रेड कूपन है जो कि 499 का है और इसको लगाने के बाद में इसको अप्लाई करके आप इस कोर्स को बाई कर सकते हैं। लेकिन देरी मत कीजिएगा क्योंकि ये सिर्फ ओनली 100 स्टूडेंट्स के लिए है। तो आइए हम डिस्कस करते हैं कि ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे। हमारे ऐप को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप जाएंगे Play Store पर। Play Store पर सर्च करेंगे Pankaj Commerce Classes और इस पर जाने के बाद में इसे आप इंस्टॉल करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने पहले से इसे इंस्टॉल कर रखा है, तो हम इसे ओपन कर लेंगे और फिर आपको नज़र आएगा होम टैब। होम टैब के पास में ही बैचेज का ऑप्शन और इसके बाद स्टोर का ऑप्शन। स्टोर पर आप स्क्रॉल करेंगे और आप देख पाएंगे सारे कोर्सेज जो कि BPSC के लिए हैं और इसमें Entrepreneurship, Business Studies, Business Studies के लिए Test Series और इसके साथ ही Accountancy और Accountancy का Test Series है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी सब्जेक्ट में आपने अप्लाई किया है उसके अकॉर्डिंग आप इसे बाई कर सकते हैं। तो ये था हमारे कोर्स के रिगार्डिंग कि कोर्स कैसे परचेज करेंगे और ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।